हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार Maths Vatika में। दोस्तों मैं हूं रुपेश यादव और इस वीडियो में हम लोग टाइम एंड वर्क के पार्ट वन को देखेंगे। यह जो आपका बैच चल रहा है फ्रॉम जीरो टू हीरो, इसमें अब तक हम लोग कई सारे इंपॉर्टेंट Topic को पढ़ चुके हैं, जैसे divisor, unit digit, remainder theorem, test of divisibility और इसके अलावा क्वाड्रेटिक इक्वेशन। जो भी Topic आपको इस बैच के अंदर पढ़ाया गया है बिल्कुल जीरो लेवल से पढ़ाया गया है और कम समय में सारे एग्जाम ओरिएंटेड कॉन्सेप्ट जो है उसके अंदर डाले गए हैं। अगर आपने अब तक इन वीडियोस को नहीं देखा है तो उसे भी जरूर देखें। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इन सभी वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा। इसके अलावा प्ले स्टोर से Maths Vatika एप्लीकेशन को डाउनलोड करके आप हमारे साथ पेड बैच में भी जुड़ सकते हैं। वहाँ पे आपको तीन सौ पचास रुपये में कंप्लीट मैथमेटिक्स और 350 में कंप्लीट रीजनिंग कराया जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं आज के क्लास को। देखिए, अगर हम बात करें टाइम एंड वर्क का तो मोस्ट इंपॉर्टेंट यह आपका Topic है और एक बड़ा Topic है। तो पूरे टाइम एंड वर्क को हम लोग कुल मिला के तीन क्लासेज में कंप्लीट करेंगे, ठीक है। पहला क्लास है बिल्कुल बेसिक से हम लोग यहाँ पे शुरू करेंगे और आज हम लोग दो टाइप यानी टाइम एंड वर्क के दो टाइप के क्वेश्चन को आज हम लोग कंप्लीट करेंगे। देखिएगा, पहला क्वेश्चन आपके सामने है। यहाँ पे बोला क्या गया है कि रवि, रोहन और राजेश अकेले एक कार्य को क्रमशः 10, 12 और 15 दिनों में पूरा कर सकते हैं। यानी रवि 10 दिनों में, रोहन 12 दिनों में और राजेश अकेले इस काम को 15 दिनों में कर सकता है। यह तो डाटा दे रखा है। पूछा क्या गया हम लोगों से, बोला है कि यदि वे एक साथ यानी तीनों एक साथ मिलकर काम करते हैं तो यह काम कितने दिनों में पूरा हो जाएगा। समझिएगा किस तरीके से हम लोग इस टाइप के क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। सबसे पहले तो हम सभी वर्कर के डे को लिखेंगे। अच्छा, डे होता क्या है? टाइम एंड वर्क के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है डे का। डे बोलते किसको है? तो किसी भी वर्कर के द्वारा पूरे काम को समाप्त करने में लगा समय डे कहलाता है। जैसे यहाँ पे क्या बोला है कि रवि पूरे काम को 10 दिनों में समाप्त कर सकता है, तो रवि पूरे काम को जितने दिनों में करेगा वह रवि का डे हो जाएगा। बी पूरे काम को जितने दिनों में समाप्त करेगा बी का डे हो जाएगा। यानी किसी भी वर्कर के द्वारा समूचे काम को समाप्त करने में लगा समय डे कहलाएगा। तो यहाँ पे सभी वर्कर का डे दे रखा है। सबसे पहले वर्कर जो है वह क्या है आपका रवि, और रवि का डे कितना दे रखा है? रवि जो है वह 10 दिनों में पूरे काम को कर सकता है। अगला वर्कर कौन है? रोहन। रोहन को समय कितना लगता है? देखिए पूरे काम को समाप्त करने में, पूरे काम को समाप्त करने में रोहन को 12 दिन का समय लगता है, तो रोहन का डे हो गया 12 दिन। और तीसरा वर्कर है राजेश, और इसको जो है ना वह समय लगता है 15 दिन। तो सभी वर्कर का यहाँ पे डे लिख दिए हैं, सबके साथ यहाँ पे डी लिखा गया है, मतलब इतने दिनों का समय लगता है। रवि को 10 दिन, रोहन को 12 दिन और राजेश को 15 दिन। यह 10 दिनों में अकेले पूरे काम को करेगा, यह 12 दिनों में अकेले और राजेश 15 दिनों में अकेले, ठीक है।
हमें बताना है कि तीनों मिलकर इस काम को कितने दिनों में समाप्त करेगा। तो इसके लिए हमें सबसे पहले ना टोटल वर्क निकालना होगा। और टोटल वर्क क्या होगा? सभी वर्कर के डे का एलसीएम। ध्यान रखिएगा, टाइम एंड वर्क के क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए हम लोग एलसीएम मेथड यूज करते हैं। और एलसीएम मेथड क्या कहता है कि सभी वर्कर के डे का एलसीएम निकालिए, यही आपका टोटल वर्क हो जाएगा। तो 10, 12 और 15 का एलसीएम कितना हो जाएगा? 10, 12 और 15 का एलसीएम 60 हो जाएगा। एलसीएम यानी कि लघुत्तम समावर्तक। हमें किसका एलसीएम निकालना है? 10, 12 और 15। एलसीएम निकालने का सबसे बेस्ट तरीका है कि जिन संख्याओं का आपको एलसीएम निकालना हो ना, उसमें से जो सबसे बड़ा वाला संख्या है उसको पकड़िए और इस बड़ा वाला संख्या का पहाड़ा तब तक पढ़ते रहिए जब तक छोटा वाला दोनों ना काटे। तो 15 को नहीं काटेगा, 15 दूना 30, 30 को यह काटेगा, यह नहीं काटेगा। आगे बढ़िए, 15 तिया 45, 45 को दोनों में से कोई नहीं काटेगा, 15 चौके 60, 60 को यह भी काटेगा, यह भी काटेगा, और इसका तो आप पहाड़ा ही पढ़े तो यह तो काटेगा ही। तो 10, 12 और 15 का एलसीएम कितना हो गया? 60 हो गया। 60 क्या हो गया? काम का कुल मात्रा हो गया, यानी कि टोटल वर्क आपका हो गया यहाँ पे 60 यूनिट। अब हमें क्या करना पड़ेगा? अब हमें सभी वर्कर के द्वारा एक दिन में किया गया काम निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए, रवि पूरे काम को 10 दिनों में कर सकता है और काम कितना माने है? 60 यूनिट। तो 10 दिनों में 60 यूनिट काम करेगा तो एक दिन में कितना काम कर सकता है? एक दिन में यह 6 यूनिट काम कर सकता है। इसको डायरेक्ट कैसे निकालेंगे? तो टोटल वर्क में रवि के डे से भाग करिएगा, रवि के एक दिन का काम निकल जाएगा, जो डाटा को देख के आपको पता लग जाएगा। टोटल वर्क में रोहन के डे से भाग करिए, 60 में 12 से भाग करिए, कितना हो जाएगा? 5, यानी कि रोहन एक दिनों में 5 यूनिट काम कर सकता है। और टोटल वर्क में राजेश के डे से भाग करिए, राजेश के एक दिन का काम, तो साठ बट्टा पंद्रह क्या हो जाएगा? 4। तो सभी वर्कर के एक एक दिन, एक एक दिन का काम आपका यहाँ पे निकल चुका है। बिल्कुल इसी मेथड का उपयोग करके हम लोग नल और टंकी के क्वेश्चन को भी सोल्व करते हैं, इसलिए आराम से कॉन्सेप्ट आप समझिएगा। हमने यहाँ पे क्या किया, सभी वर्कर के द्वारा एक एक दिन का कार्य यहाँ पे हमने निकाल लिया कि रवि एक दिन में छः यूनिट, रोहन एक दिन में पाँच यूनिट और राजेश एक दिन में चार यूनिट काम कर सकता है। कब? जब टोटल वर्क आपका साठ हो जाएगा। अब आगे देखिएगा क्वेश्चन क्या है, बोला है कि यदि वे तीनों एक साथ मिलकर काम करें तो काम कितने दिनों में समाप्त होगा। तो हमारा देख लीजिए यहाँ पे तरीका क्या है, जो काम लेना होगा उसको ऊपर लिखेंगे। तो काम कितना लेना है? टोटल काम, और टोटल काम कितना है? साठ यूनिट है। क्या बोला गया यहाँ पे कि वे तीनों एक साथ मिलकर अगर काम करता है तो काम कितने दिनों में करेगा, किस काम को? पूरे काम को। तो पूरे पूरा काम कितना है? साठ। तो जो काम होगा उसको कहाँ लिखेंगे? ऊपर लिखेंगे, और इस काम को जिससे लेना होगा उसके एक दिन के काम से भाग करेंगे। तो हमें इस काम को लेना है तीनों से, तो तीनों के एक दिन के काम से भाग करिए। तो तीनों के एक दिन का काम कितना होगा? छः और पाँच ग्यारह, ग्यारह और चार पंद्रह। तीनों के एक दिन का काम है पंद्रह यूनिट, तो साठ बट्टा पंद्रह करिए, सोल्व करिए, पंद्रह चौके साठ, यानी कि चार दिनों में काम समाप्त कर देगा कौन? ए बी सी तीनों। ए बी सी नहीं है यहाँ पे, यहाँ पे है रवि, रोहन और राजेश, तीनों मिलकर इस काम को आपका समाप्त कर सकता है कितने दिनों में? चार दिनों में। तो हमेशा आपको क्या करना है, कि जो काम होगा उसको ऊपर लिखना है और उस काम को जिससे लेना होगा उसके एक दिन के काम से भाग करेंगे। यह तो आपका हो गया रवि, रोहन और राजेश तीनों। अगर क्वेश्चन में रहता कि रवि और रोहन मिलकर इस काम को कितने दिनों में समाप्त करेगा, तो टोटल काम कितना यूनिट है, 60 यूनिट है, और इस काम को लेना किससे है, रवि और रोहन से। तो रवि और रोहन मिलकर एक दिन में कितना काम कर सकता है, 11 यूनिट। तो 60 यूनिट काम करने में इसको साठ बट्टा ग्यारह दिन का समय लग जाएगा। अगर क्वेश्चन में यह रहता कि रोहन और राजेश मिलकर इस काम को कितने दिनों में करेगा, तो काम का मात्रा कितना है, 60 यूनिट, और इस काम को लेना जिससे होगा उसकी एक दिन के काम से भाग करेंगे। तो रोहन और राजेश इसके एक दिन का काम कितना है, 9, साठ बट्टा नौ करेंगे, इससे निकलेगा कि रोहन और राजेश मिलकर इस काम को कितने दिनों में समाप्त करेगा। तो हमेशा जो काम लेना होगा उसको ऊपर लिखेंगे और जिससे भी काम लेना होगा उसके एक दिन के काम से हम लोग भाग करेंगे, इससे यह निकलेगा कि यह काम कितने दिनों में समाप्त हो जाएगा। ओके, चलिए अब बढ़ेंगे हम लोग आगे। अब चलते हैं दूसरे क्वेश्चन में। देखिएगा यहाँ पे यह क्वेश्चन भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बोला क्या गया है देखिएगा, बोला है ए और बी किसी काम को 10 दिनों में, बी और सी 12 दिनों में और सी और ए 15 दिनों में। यानी डाटा तो सेम है, बट यहाँ पे देखिए ए और बी को समय लगता है 10 दिन, तो 10 दिन जो यहाँ पे समय लगता है किसको लगता है, ए और बी दोनों को। तो ए और बी दोनों का डे आपका यहाँ पे दे रखा है 10 दिन। इसके अलावा बी और सी दोनों का डे आपका कितना दे रखा है, 12 दिन दे रखा है। ठीक है, 12 दिन ही तो है ना, हाँ सर 12 दिन है। और सी और ए, सी और ए यह दोनों मिलकर इस काम को कितने दिनों में समाप्त कर सकता है, यह दोनों मिलकर इस काम को समाप्त कर सकता है 15 दिन में। अब गौर से देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके पीछे के क्वेश्चन में क्या था, सभी वर्कर का अलग अलग सेपरेट सेपरेट आपका डे दे रखा था, लेकिन इस क्वेश्चन में क्या है कि ए और बी का, बी और सी का और सी और ए का डे दे रखा है। ठीक है, चलिए बाकी काम तो हम लोग वैसे ही करेंगे। सबसे पहले टोटल वर्क निकालिए। टोटल वर्क कैसे निकालते हैं, सभी वर्कर के डे का एलसीएम। तो 10, 12 और 15 का एलसीएम क्या हो जाएगा, 60। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ तक तो जो काम था वैसे ही करना है। अब आगे टोटल वर्क में ए और बी के डे से भाग करेंगे तो ए और बी के एक दिन का काम निकलेगा, तो साठ बट्टा दस कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। साठ बट्टा बारह क्या होगा, पाँच, और साठ बट्टा पंद्रह क्या होगा, चार होगा। अब गौर से यहाँ पे एक चीज समझना है कि यह जो एक दिन का काम है ना, वह किसका है, ए और बी दोनों का। यह एक दिन का जो काम है वह किसका है, बी और सी दोनों का, और यह एक दिन का काम किसका है, सी और ए दोनों का। ठीक है, चलिए अब अगर हम आपसे इस क्वेश्चन में यह पूछे कि ए बी सी तीनों मिलकर एक दिन में कितना काम करेगा, क्या पूछा जाए आपसे कि ए बी सी तीनों मिलकर एक दिन में कितना काम करेगा, तो देखिए यह छह यूनिट काम किसका है, छह यूनिट काम ए और बी का है, तो ए और बी एक दिन में करेगा आपका छह यूनिट काम। ठीक है, बी और सी एक दिन में, बी और सी अगर काम करेगा तो एक दिन में करेगा पांच यूनिट काम, और अगर सी और ए करे तो एक दिन में चार यूनिट काम, सी और ए एक दिन में कितना यूनिट काम, चार यूनिट काम। बहुत ही ध्यान से देखिएगा यहाँ पे, यह छह यूनिट काम किसका है, ए और बी का, छह यूनिट काम ए और बी का, क्योंकि यह जो डे है दोनों का है, तो यह एक दिन का काम तो दोनों का निकलेगा। ओके, चलिए अब आप इसको जोड़िए, एल एच एस को अलग जोड़िए, आर एच एस को अलग जोड़िए, छः पाँच ग्यारह चार कितना हो जाएगा, यह आपका पंद्रह हो जाएगा। इस तरफ जोड़िए, ए कितना बार, दो बार टू ए, बी कितना बार, दो बार टू बी, सी कितना बार, दो बार टू सी, यानी कि सब दो दो बार आया है। तो क्या हम इसके लिए two into A plus B plus C लिख सकते हैं? हाँ सर बिल्कुल लिखा जा सकता है। तो two into A plus B plus C का वैल्यू यहाँ पे पंद्रह आएगा, यानी छः पाँच ग्यारह चार पंद्रह अगर आप जोड़ते हैं तो यह ए बी सी के एक दिन का काम नहीं होगा, क्योंकि इसमें ए और बी दोनों है, इसमें बी और सी दोनों है और इसमें सी और ए दोनों है। तो इस वजह से यह क्या होगा, two into A plus B plus C के एक दिन का काम निकलेगा। तो हमें क्या करना पड़ेगा, अगर हमें ए बी सी के एक दिन का काम निकालना है तो हमें इसमें ना यहाँ पे दो गुना में है, इस तरफ आएगा तो क्या होगा, भाग में आ जाएगा, यानी हमें इसमें दो से करना पड़ेगा भाग। क्या करना पड़ेगा, हमें दो से करना पड़ेगा भाग, तब जा करके एबीसी के एक दिन का काम निकलेगा। ठीक है, एबीसी काम कितने दिनों में समाप्त करेगा या नहीं निकलेगा, क्या निकलेगा, एबीसी के एक दिन का काम। और पेयर वाला जो क्वेश्चन है अभी बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में है, ठीक है, बहुत ज़्यादा आपके एग्जामिनेशन में पूछा जाता है, ग्रुप डी के अंदर, एनटीपीसी के अंदर, एसएससी के अंदर, लगभग सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम के अंदर इस तरह का क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो पहले कॉन्सेप्ट समझिए और जैसे ही आप कॉन्सेप्ट समझ जाइएगा, बहुत सारा इसके अंदर जो स्टेप है उसको आप गायब करके डायरेक्ट अपना आंसर निकाल सकते हैं। अब ध्यान से समझिए, यहाँ पे अगर हम आपसे पूछे कि भाई एबीसी के एक दिन का काम बताइए, क्या पूछा जाए आपसे कि आप एबीसी के एक दिन का काम बताइए, एबीसी के एक दिन का काम बताना है तो एक दिन का काम कैसे निकालेंगे, इस तीनों को हम जोड़ेंगे, छः पाँच ग्यारह और चार पंद्रह, और जोड़ के क्या करेंगे, आधा, तो पंद्रह का आधा कितना हो जाएगा, सात दशमलव पाँच। आधा क्यों किए, क्योंकि पेयर के रूप में है, इस वजह से two into A plus B plus C का वैल्यू आ जा आ जाएगा जब सबको जोड़ेंगे ना, इस वजह से हमेशा इसको जोड़कर आप क्या कर लीजिएगा, आधा, कब, जब जोड़े के रूप में रहे। तो यह हो गया एबीसी के एक दिन का काम। ठीक है, चलिए अगर क्वेश्चन में यही पूछ दिया होता, क्वेश्चन में यही पूछ दिया होता कि एबीसी इस काम को कितने दिनों में करेगा, तो टोटल वर्क में यानी कि 60 यूनिट में एबीसी के एक दिन के काम से कर लेते भाग। टोटल वर्क में एबीसी के एक दिन के काम से भाग करेंगे तो इससे निकलेगा एबीसी इस काम को कितने दिनों में करेगा। पॉइंट हटाएंगे ऊपर में जीरो हो जाएगा, और अगर इसको काटें हम यहाँ से तो 15 से अगर काटते हैं, 25 से पंद्रह से अगर हम इसको काटते हैं तो पंद्रह पंचे पचहत्तर और पंद्रह चौके साठ, चालीस आ जाएगा। पाँच से काटेंगे कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा, यानी कि आठ दिन समय लगेगा किसको, एबीसी तीनों को। यहाँ पे आपका निकल चुका है एबीसी में, एबीसी एक दिन में कितना काम कर सकता है, तो एक दिन में अगर साढ़े सात यूनिट काम करेगा तो टोटल साठ यूनिट काम करने में साठ बट्टा साढ़े साढ़े सात दिन का समय लगेगा। लेकिन हमें क्वेश्चन में क्या बताना है यहाँ पे कि ए अकेला इस काम को कितने दिनों में समाप्त करेगा। तो जिस वर्कर का आपको डे पता करना हो, जिस वर्कर के द्वारा काम को समाप्त करने में लगा समय पूछा जाए, आप उस वर्कर के एक दिन का काम निकालिए। तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे ए के एक दिन का काम निकालना पड़ेगा। तो ए के एक दिन का काम कैसे निकालेंगे, ए बी सी तीनों के एक दिन के काम में से हम करेंगे बी और सी के एक दिन का काम माइनस। तो बी और सी के एक दिन का काम कितना है, पांच यूनिट। तो बी और सी के एक दिन का काम माइनस करिए, यही आपका क्या होगा, यही आपका ए के एक दिन का काम होगा। देख सकते हैं इसको, एबीसी के एक दिन के काम में से हम क्या करेंगे, बी और सी के एक दिन के काम को माइनस करेंगे तो ए के एक दिन का काम निकलेगा। एबीसी के एक दिन के काम में से सी और ए के एक दिन का काम माइनस करेंगे तो बी का काम बचेगा, और एबीसी के एक दिन के काम में से ए और बी के काम को माइनस करेंगे तो केवल सी का काम बचेगा। तो हमें बताना इस क्वेश्चन में कि ए अकेले इस काम को कितने दिनों में करेगा, तो हम तो यही निकालेंगे ना कि ए एक दिन में कितना काम कर सकता है। तो ए बी सी साढ़े सात यूनिट काम कर सकता है, बी और सी पांच यूनिट, ए बी सी के काम में से बी और सी के काम को माइनस करेंगे तो ए का काम निकलेगा। तो ए एक दिन में ढाई यूनिट काम कर सकता है। तो अब आप बता दीजिए कि ए पूरे काम को कितने दिनों में करेगा, तो पूरा काम का मात्रा साठ यूनिट है और यह काम लेना है ए से, तो ए के एक दिन के काम से भाग कर लीजिए। पॉइंट हटाइए, ऊपर में जीरो, केवल सॉल्यूशन करेंगे, आंसर हमारा आ जाएगा। अगर हम इसको काटते हैं पाँच से तो पंचे पच्चीस हो जाएगा, पाँच से अगर इसको आप काटते हैं तो बारह पंचे साठ, एक सौ बीस हो जाएगा, पाँच से काटिए एक सौ बीस को कितना होगा, चौबीस, यानी चौबीस दिनों का समय लग जाएगा यहाँ पे इस काम को समाप्त करने में। किसको, चौबीस दिनों का समय यहाँ पे इस काम को समाप्त करने में लग जाएगा ए को। अगर मान लीजिए इस क्वेश्चन में आपसे यह पूछा गया होता कि भाई आप हमें ना यह बता दो, यह आपका ए का निकला है, अगर हमसे यह पूछा गया होता कि बी इस काम को कितने दिनों में समाप्त करेगा, तो टोटल कितना यूनिट काम हो गया, साठ यूनिट काम। अब बी के एक दिन का काम निकालते हैं तो छः पाँच ग्यारह, चार पंद्रह, पंद्रह का आधा साढ़े सात, साढ़े सात हो गया ए बी सी की एक दिन का काम। बी का काम निकालना है तो इसमें से सी और ए का काम माइनस करिए तो साढ़े सात में से चार माइनस करिए तीन दशमलव पाँच, तो बी एक दिन में तीन दशमलव पाँच यूनिट काम कर सकता है, तो पूरा काम यानी कि साठ यूनिट काम में कितना समय, साठ बट्टा साढ़े तीन। तो हमेशा आपको ध्यान रखना है कि जिस वर्कर से आपको काम लेना है उसके एक दिन का काम निकालिए। ओके, चलिए बिल्कुल सेम टाइप का क्वेश्चन एक और देखते हैं। यहां से इस क्वेश्चन के माध्यम से हम लोग दो कॉन्सेप्ट सीखेंगे। पहला कॉन्सेप्ट तो आपका यही होगा कि अगर वर्कर पेयर के रूप में रहेगा तो क्या करेंगे, और दूसरा एक जो नया कॉन्सेप्ट यहाँ पे मिलेगा वह है कि अगर डे पॉइंट के फॉर्म में रहेगा तो हमें क्या करना है। गौर से पढ़िएगा क्वेश्चन क्या है। ए और बी एक काम को पचास दिन में, बी और सी सैंतीस दशमलव पाँच दिन में, और सी जो है, सी और ए जो है उसी काम को तीस दिन में। तो सबसे पहले ए और बी का लिखिए डे क्या है। ए और बी इस काम को कितने दिनों में कर सकता है सर, ए और बी जो है ना वह इस काम को कर सकता है पचास दिनों में, तो यह डे जो है वह आपका ए और बी का है। अब आगे हम बी और सी का डे निकालते हैं। बी और सी इस काम को कितने दिनों में, सैंतीस दशमलव पाँच। तो जब भी डाटा पॉइंट के रूप में रहे ना तो आप उसको भिन्न में बदलिए, पॉइंट हटाइए, बट्टा में क्या लिखिएगा दस, एक अंक के बाद दशमलव पॉइंट हटाएंगे बट्टा में दस। पॉइंट के रूप में जब भी टाइम एंड वर्क या नल और टंकी का क्वेश्चन रहे तो उसको पहले भिन्न में बदलिए। अब इसको सोल्व करिए, पाँच से काटिएगा, पाँच सते पैंतीस, दो बचेगा, पंचे पच्चीस और पाँच दूना दस, यानी कि सैंतीस दशमलव पाँच के लिए हम क्या लिख सकते हैं, पचहत्तर बट्टा दो लिख सकते हैं। वैसे आप केवल इसको देख करके बता सकते थे कि सैंतीस दशमलव पाँच का मतलब क्या होता है, पचहत्तर बट्टा दो होता है। कॉमन सा कैलकुलेशन है।
आगे है सी और ए उसी काम को तीस दिनों में। अच्छा सी और ए का भी डाटा दे रखा है कि सी और ए इसी काम को कितना दिन में कर सकता है, तीस दिन में कर सकता है। तो सभी वर्कर का यहाँ पे आपको ना डे पता चल गया है। तो आप क्या करिएगा, आप निकालिएगा टोटल वर्क। टोटल वर्क सभी वर्कर के डे का एलसीएम। अब इस बार एलसीएम कैसे ले, बट्टा में भी वैल्यू है, तो बट्टा वाले वैल्यू को छोड़िए, केवल ऊपर वाले लाइन का एलसीएम 50 का, 75 का और 30 का। 50 का, 75 का और 30 का अगर आप एलसीएम लेते हैं तो क्या 150 हो जाएगा? हाँ सर, 150 इसका एलसीएम हो जाएगा। 150 को 50 भी काटेगा, 75 भी काटेगा, 30 भी काटेगा। सबसे बड़ा वाला को पकड़ेंगे, इसका पहाड़ा तब तक पढ़ेंगे जब तक छोटा वाला दोनों नहीं काटे। तो 150। अब आगे 150 यूनिट टोटल वर्क हो गया। टोटल वर्क में ए और बी के डी, ए और बी के डे से भाग करेंगे तो ए और बी के एक दिन का काम, तो 150 बट्टा पचास तीन हो जाएगा। 150 में 75 बट्टा दो से भाग करिए, कैसे भाग करेंगे देखिए, 150 बट्टा पचहत्तर बट्टा दो, ऐसे ही तो भाग करेंगे। पचहत्तर दूना 150, जो बट्टा वाला वैल्यू है वो ऊपर चला जाएगा, दो दूना चार, तो डायरेक्ट आप कर सकते हैं 150 बट्टा पचहत्तर दो होगा, नीचे वाला से गुना हो जाएगा, कितना हो जाएगा ये आपका चार हो जाएगा। इससे करिएगा भाग और इससे कर लीजिएगा गुना, तो 75 में 150 से भाग कर, 150 में 75 से भाग करेंगे दो और नीचे वाले से गुना दो दूना चार, क्योंकि नीचे वाला कहाँ चला जाता है ऊपर। यही तो करिएगा। टोटल वर्क में बी और सी के डे से भाग करिएगा तो बी और सी के एक दिन का काम, तो 150 में पचहत्तर बट्टा दो से भाग करके देख लीजिए, चार ही वैल्यू आएगा क्योंकि नीचे वाला ऊपर, और 150 में 30 से भाग करिए क्या होगा, पाँच हो जाएगा। ओके, तो अगर भिन्न के फॉर्म में रहे, सॉरी पॉइंट के फॉर्म में रहे तो पहले उसको आप भिन्न में बदलिए। अब आगे चलते हैं, क्या इस क्वेश्चन में आप यह हमें बता सकते हैं कि ए बी सी तीनों मिलकर एक दिन में कितना काम करेगा? हाँ सर बता सकते हैं, तीन और चार सात और पाँच बारह, और बारह का आधा कितना होगा, बारह का आधा हो जाएगा, बारह का आधा हो जाएगा छः, यानी ए बी सी तीनों मिलकर एक दिन में छः यूनिट काम करेगा। सभी वर्कर के काम को जोड़कर आधा, आधा क्यों करेंगे, क्योंकि ए और बी का यह काम है, यह बी और सी का काम है, यह सी और ए का काम है। जब जोड़ेंगे तो two into A plus B plus C का काम, यह तीन चार सात पाँच बारह, तो A plus B plus C का काम कितना होगा, सबको जोड़ करके आधा, तो तीन चार सात, सात और पाँच बारह, बारह का आधा छः, यानी ए बी सी मिलकर एक दिन में यही छः यूनिट काम करेगा। अब क्वेश्चन क्या पूछा यहाँ पे कि ए बी सी में से प्रत्येक व्यक्ति अलग अलग इस काम को कितना दिनों में, कितने दिनों में कर सकता है, यानी प्रत्येक व्यक्ति, कहने का मतलब ए इस काम को कितने दिनों में, बी इस काम को कितने दिनों में और सी इस काम को कितने दिनों में। केवल अगर आप ए का भी निकाल लेते हैं तो आंसर आ जाएगा, क्योंकि सभी ऑप्शन जो है अलग अलग है। तो टोटल वर्क कितना है सर, टोटल वर्क तो 150 यूनिट है। टोटल वर्क में अगर हम ए के डे से भाग कर ले तो ए के एक दिन का काम निकल जाएगा। हाँ सर निकल जाएगा। तो ए बी सी के एक दिन का काम है 6 यूनिट। ए बी सी के एक दिन के काम में से अगर हम बी और सी के एक दिन के काम को माइनस कर लेते हैं जो कि कितना है चार, तो इससे क्या निकलेगा, इससे निकलेगा आपका ए के एक दिन का काम।
ए बी सी के एक दिन का काम छः यूनिट और बी और सी के एक दिन का काम चार यूनिट तो छः माइनस चार दो यानी कि ए एक दिन में दो यूनिट काम कर सकता है। तो 150 बट्टा दो यानी कि 75 दिन समय लगेगा ए को। किस ऑप्शन में 75 से शुरू है? विकल्प डी में तो विकल्प डी हमारा आंसर हो जाएगा। आगे देख लीजिए, बी का निकालना है, आप निकाल सकते हैं। बी अकेले पूरे काम को तो पूरा काम का मात्रा 150 यूनिट। अच्छा बी के एक दिन का काम निकालिए, कहाँ से निकालेंगे? यहाँ से। देखिए ए बी सी एक दिन में छः यूनिट, इसमें से सी और ए का काम पाँच यूनिट माइनस कर लीजिए, यानी बी एक दिन में एक यूनिट ही काम कर सकता है। तो 150 बट्टा एक यानी 150 दिनों का समय किसको लग जाएगा? बी को। सी को इसी काम को समाप्त करने में कितना समय? तो काम का मात्रा 150 यूनिट है, यही तो काम है, और यह काम हमें सी से लेना है। तो ए बी सी के एक दिन के काम में से हम ए और बी के काम को माइनस करें, ए बी सी में से ए और बी माइनस करें तो सी के एक दिन का काम तो छः में से तीन माइनस करिए तीन, यानी सी एक दिन में तीन यूनिट काम कर सकता है। तो 150 यूनिट काम करने में 150 बट्टा तीन यानी कि कितना समय लग जाएगा? 50 दिनों का समय आपका लग जाएगा। हमें इस क्वेश्चन में केवल ए निकालना था, ए से ही आपका आंसर निकल जाता। देखिए यहाँ पे तीन चार सात पाँच बारह, बारह का आधा कितना हो जाएगा? छः, तो तीनों मिलकर एक दिन में छः यूनिट काम करेगा। अब हमें निकालना ए का, तो छः माइनस चार कर लेंगे, बी और सी का काम छः माइनस चार यानी कि दो। तो कहने का यहाँ पे मतलब है कि ए एक दिन में दो यूनिट काम, तो पूरा डेढ़ सौ यूनिट काम में डेढ़ सौ बट्टा दो यानी पचहत्तर दिनों का समय लगेगा। किस ऑप्शन में पचहत्तर है? विकल्प डी। इतना ही सॉल्यूशन हमारा था, इससे ज़्यादा हमें करने की आवश्यकता नहीं होगी। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पे जो क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन में क्या होगा कि वर्कर, सभी वर्कर एक साथ मिलके तो काम करेगा, लेकिन उसमें से क्या होगा कि कुछ वर्कर बीच में ही काम छोड़ के जाएगा। तो इस तरह के क्वेश्चन को हम लोग सोल्व कैसे करते हैं, गौर से समझिएगा। इसमें से, इसमें दो टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें से पहला टाइप यहाँ पे देखिए क्या है, ए और बी किसी काम को 12 और 16 दिन में कर सकते हैं। तो सबसे पहले ए का वर्क डे लिखिए, ए को समय लगता है 12 दिन, ठीक है, और बी को समय कितना दिन लगता है? 16 दिन लगता है। दो ही वर्कर है। सबसे पहले इसका निकालिए टोटल वर्क, 12 और 16 का एलसीएम 48, एक दिन में 4 यूनिट, एक दिन में 3 यूनिट। देखिएगा यहाँ पे ए का काम आया है, ए एक दिन में 4 यूनिट काम कर सकता है और बी एक दिन में 3 यूनिट काम कर सकता है। हमने आपसे क्या बता रखा है कि जिस वर्कर से काम लेना होगा उसके एक दिन का काम आप निकालिए, ठीक है। हमेशा जो काम लेना होगा उसको ऊपर लिखिएगा और जिस वर्कर से काम लेना होगा उसके काम से भाग करिएगा। अब क्वेश्चन में देखिए क्या बोला है, दोनों मिलकर काम, मिलकर उस काम को 3 दिनों तक साथ करता है। देखिए दोनों मिलकर उस काम को कितना दिन, कितना दिन तक किया है, 3 दिन तक। आप सोचिए कि अगर दोनों मिलकर करेगा तो एक दिन में 4 और 3 7 यूनिट काम करेगा। तो ए और बी मिलकर एक दिन में 7 यूनिट काम करेगा और किया है कितना दिन, किया है 3, तो 7 तिया 21 यूनिट काम कर लेगा। दोनों मिलकर एक दिन में 7 यूनिट, तो 7 तिया 21 यूनिट काम कर लेगा।
अब 21 यूनिट काम आपका हो चुका है। कितना में से? 48 यूनिट काम में से 21 यूनिट काम हो चुका है, तो 21 माइनस कर लीजिए। अब बचा कितना? बचा यहाँ पे 8 में से 1 माइनस करिएगा 7 और 4 में से 2 माइनस करिएगा 2, यानी कि 27 यूनिट काम अभी भी बचा हुआ है। ठीक है, तीन दिन दोनों मिलके काम किया तो दोनों मिलकर एक दिन में चार और तीन सात, एक दिन में चार भी, एक दिन में तीन, तो सात यूनिट। तो किया है काम तीन दिन, तो सात या इक्कीस यूनिट काम कर लेगा। अड़तालीस में से इक्कीस माइनस कर लीजिए, अभी भी कितना काम बचा हुआ है? सत्ताईस। बोला है फिर ए छोड़ दिया, चलिए कोई दिक्कत नहीं है, सत्ताईस यूनिट काम अभी बचा हुआ है, ए छोड़ दिया। बी उस बचे हुए काम को अकेले कितना दिन में पूरा कर सकता है, यानी कि बचा हुआ काम कितना है? सत्ताईस। तो इसी सत्ताईस यूनिट काम को किससे लेना है? बी से। तो बी के एक दिन के काम से भाग करिए, बी एक दिन में तीन यूनिट, तो सत्ताईस यूनिट काम में सत्ताईस बट्टा तीन यानी कि नौ दिन। तो शेष काम को समाप्त करने में बी को कितना समय लगेगा? शेष काम को समाप्त करने में बी को नौ दिनों का समय लगेगा। बहुत ही आसानी से सोल्व कर सकते हैं। देखिए दोनों मिलकर तीन दिन काम किया तो एक दिन में चार और तीन सात, तीन दिन में सात या इक्कीस, अड़तालीस में से इक्कीस माइनस कर लीजिए, सत्ताईस बचा। अब इस काम को बी से लेना है तो सत्ताईस बट्टा तीन यानी कि नौ दिनों में। कलम आपको उठाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। ओके, चलिए, तो एक तो यहाँ पे क्या है वर्कर कि कुछ दिनों तक काम करने के बाद वर्कर काम छोड़ के गया है। अगला क्वेश्चन देखिएगा क्या है, यहाँ पे बहुत ही ध्यान से देखिएगा। बोला है अमोद और प्रमोद अकेले एक काम को दीवार को क्रमशः पंद्रह और चौबीस दिन में रंग सकते हैं, यानी काम यहाँ पे है दीवार रंगना। अमोद और प्रमोद दो वर्कर है, अमोद और प्रमोद। अमोद को कितना समय लगता है? पंद्रह, और प्रमोद को चौबीस। अमोद का डे हो गया पंद्रह दिन, प्रमोद का डे आपका यहाँ पे प्रमोद है ना, एक सेकेंड रुक जाइएगा, यहाँ पे आपका वर्कर प्रमोद है। प्रमोद को समय क्या लगता है? प्रमोद को समय लगता है चौबीस दिन। दो ही वर्कर है। चलिए हम टोटल वर्क निकाल लेते हैं। चौबीस और पंद्रह का एलसीएम कितना हो जाएगा? एक सौ बीस। हाँ सर एक सौ बीस हो जाएगा। चलिए पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, चौबीस पंचे एक सौ बीस, सभी वर्कर के एक एक दिन का काम निकल गया। अब आगे आगे देखते हैं क्या है। वे एक साथ काम शुरू करते हैं लेकिन काम पूरा होने से ग्यारह दिन पहले, अब इस पे आ जाइए, काम पूरा होने से ग्यारह दिन पहले अमोद काम छोड़ के गया है। काम छोड़ के कौन सा वर्कर गया है? काम छोड़ के वर्कर गया है अमोद। और कब गया है? काम पूरा होने से ग्यारह दिन पहले। अच्छा, ग्यारह दिन काम करके जाता तब तो हम लोग पिछला जो कॉन्सेप्ट देखे थे उसके अनुसार बनाते, लेकिन यह ग्यारह दिन पहले गया है। कितना दिन काम के काम करके गया है यह तो स्पष्ट नहीं है। जैसे अगर हम आपसे कहें कि दो दिन पहले चला गया, काम समाप्त होने से दो दिन पहले चला गया, तो इससे यह पता तो नहीं चलता है ना कि कितने दिनों तक काम करके गया। हाँ, यह पता चलता है कि अगर काम बीस दिन तक चला होगा, दो दिन पहले गया होगा, यानी कि बीस माइनस दो अट्ठारह दिन तक काम करके गया होगा। अगर काम पच्चीस दिनों तक चला है और पांच दिन पहले काम छोड़ के गया है, यानी पच्चीस माइनस पांच बीस दिनों तक काम करके गया होगा। लेकिन एग्जैक्टली यह कितने दिनों तक काम किया है वह हमें पता नहीं चलता है। तो ऐसे क्वेश्चन को खास करके जिसमें पहले बोले उसको सोल्व करने का ट्रिक क्या होगा, गौर से देखिएगा।
जो वर्कर पहले जाएगा उसको जाने मत दीजिए, आप उसके बदले में एक्स्ट्रा काम कर लीजिए, यानी कि टोटल वर्क को बढ़ा लीजिए। क्या करेंगे, देखिए ग्यारह दिन पहले अमोद गया है, तो अगर अमोद ग्यारह दिन और काम कर लेता तो कितना यूनिट काम बढ़ जाता? सर अमोद एक दिन में आठ यूनिट काम करता है, ग्यारह दिन में ग्यारह अट्ठे अट्ठासी यूनिट काम करेगा, यानी इतना काम आपका बढ़ जाएगा। तो 120 प्लस अट्ठासी कितना हो गया, 208। अब काम का मात्रा कितना हो गया, 208 यूनिट। और अब आप भूल जाइए कि कोई वर्कर काम छोड़ के गया भी था, ठीक है, कोई वर्कर काम छोड़ के पहले गया भी था, इस बात को आप भूल जाइए, क्योंकि उसके बदले हमने हम लोगों ने क्या किया, एक्स्ट्रा काम ले लिया। हमने यह सोचा कि अगर यह ग्यारह दिन पहले नहीं जाता तो क्या होता, तो यह ग्यारह दिन और काम कर लेता। तो ग्यारह दिन और काम कर लेगा तो एक दिन में यह करता है आठ यूनिट काम, तो ग्यारह दिन में ग्यारह अठे अट्ठासी, अट्ठासी यूनिट काम हमारा बढ़ जाएगा, तो काम का मात्रा हो जाएगा 208 यूनिट। इसका मतलब यह है कि 208 यूनिट काम दोनों मिलकर शुरू से लेकर के अंत तक करेगा। क्लियर? चलिए अब आगे चलिए। अब हम लोगों से क्या पूछा इस क्वेश्चन में, हम लोगों से क्वेश्चन यह पूछा है कि चला जाता है यह कार्य पूरा होने में कितना दिन लगेगा। अब काम का मात्रा कितना हो गया, 208 यूनिट, और इस काम को कौन करेगा, दोनों मिलकर, क्योंकि जो गया उसको जाने नहीं दिए हैं, तो दोनों मिलकर एक दिन में 13 यूनिट काम करता है, तो 208 यूनिट काम करने में 208 बट्टा तेरह, तेरह से काटिए तेरह कम तेरह, और यहाँ पे सात बचेगा, तेरह छक्के अठहत्तर, तो 16 दिन का समय यहाँ पे लग जाएगा इस काम को पूरा होने में। विकल्प ए जो है वह आपका इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। एक चीज यहाँ पे क्लियर हो गया कि काम को पूरा होने में कितना दिन का समय लगेगा, 16 दिन का समय इस काम को पूरा होने में लगेगा। लेकिन कभी अगर आपसे एग्जैक्टली यह पूछा जाए कि अमोद वास्तव में कितना दिन काम किया था, तो देखिए 16 दिन काम पूरा पूरा चला है, इसमें से 11 दिन यह पहले चला गया, तो 16 दिन के काम में 11 दिन पहले चला गया, मतलब कि यह केवल 5 दिनों तक काम किया था। तो अगर कभी आपसे यह पूछा जाए कि भाई आप हमें यह बताओ कि अमोद कितने दिनों तक काम किया, तो 16 दिन के काम में 11 दिन पहले, तो हम यही निकालेंगे कि पूरा काम कितने दिनों में समाप्त होगा, जो कि आपका आया 16 दिन, आंसर आपका निकल गया। लेकिन यह पूछे कि अमोद कितने दिनों तक काम किया, तो 16 दिन के काम में पूरा काम 16 दिन चला है, उसमें से उसमें यह 11 दिन पहले चला गया था, यानी मात्र यह 5 दिनों तक काम किया है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन में आइए। यहाँ पे भी देखिए क्वेश्चन में क्या बोला है, बोला है लेकिन कार्य खत्म होने से एक दिन पहले एक काम छोड़कर चला जाता है, तो जो वर्कर पहले जाएगा उसको नहीं जाने देना है, बस जो बाद में जाएगा, यानी जो एक दिन काम करके जाता, दो दिन काम करके, पांच दिन काम करके जाए, उसको जाने दीजिए। लेकिन जो काम समाप्ति से एक दिन पहले, काम समाप्ति से दो दिन पहले, काम समाप्ति से पांच दिन पहले, इस तरीके से वर्कर जाए, उसको जाने मत दीजिए, उस वर्कर के बदले एक्स्ट्रा काम आप ले लीजिए। ठीक है, ट्रिक यही है।
ए किसी काम को आठ दिन में, बी उसी काम को दस दिन में। तो ए का डे कितना हो गया आपका? ए का डे हो गया आठ दिन और बी का डे कितना हो जाएगा आपका? बी का डे यहाँ पे दे रखा है दस दिन। दो ही तो वर्कर है। तो चलिए टोटल वर्क निकाल लेते हैं। आठ और दस का एलसीएम कितना हो जाएगा? आठ और दस का एलसीएम आपका चालीस हो जाएगा, ठीक है। आठ और दस का एलसीएम तो चालीस ही होगा ना। हाँ जी, एक दिन में पाँच यूनिट काम और यह एक दिन में चार यूनिट, चालीस बट्टा आठ पाँच, चालीस बट्टा दस चार। आगे क्वेश्चन में चलते हैं। उन्होंने एक साथ काम शुरू किया, लेकिन कार्य खत्म होने से एक दिन पहले ए चला गया। अच्छा, एक दिन पहले ए चला गया, अगर नहीं जाता तो एक दिन और काम कर लेता, एक दिन और काम कर लेता तो एक दिन का काम बढ़ जाता। एक दिन में तो पाँच यूनिट ही काम करता है, यानी काम का कुल मात्रा कितना हो जाता? पैंतालीस यूनिट। अब पैंतालीस यूनिट काम कब होता? जब एक काम छोड़ करके नहीं जाता। तो जो वर्कर पहले जाएगा उसको जाने मत दीजिए, उसके बदले में एक्स्ट्रा काम ले लीजिए। तो अगर एक दिन पहले जो गया है नहीं जाता तो क्या होता? एक दिन ए और काम कर लेता और एक दिन में ए पाँच यूनिट काम कर सकता है, मतलब पाँच यूनिट काम बढ़ जाता, तो काम का कुल मात्रा पैंतालीस यूनिट हो जाएगा। यही तो फर्क आएगा। अब इस पैंतालीस यूनिट काम को दोनों मिलकर कितने दिनों में करेगा? तो दोनों मिलकर एक दिन में नौ यूनिट काम, तो पैंतालीस यूनिट काम में पैंतालीस बट्टा नौ यानी कि पाँच दिनों का समय लगेगा। तो यहाँ पे क्या आया कि काम पूरा जो है वह पाँच दिन में समाप्त हो जाएगा। पूरा काम को समाप्त करने में लगा समय, पूरा काम कितने दिनों में समाप्त हुआ है? पाँच दिनों में समाप्त हुआ है। तो अगर क्वेश्चन में यह पूछा जाता कि पूरा काम कितने दिनों में समाप्त होगा तो हमारा आंसर यहाँ पे पाँच दिन हो जाता, लेकिन ऐसा पूछा नहीं है। क्या पूछा है कि ए ने कितने दिन काम किया, जैसा कि हमने पिछले क्वेश्चन में आपको बताया। क्या पूछा है? ए ने कितने दिन काम किया, तो काम चला है पाँच दिन। कितना चला है काम? पाँच दिन। पाँच दिन में पूरा काम समाप्त हुआ है और एक दिन पहले ये चला गया, तो पाँच दिन के काम में एक दिन यह कम काम किया है, मतलब यह कितना दिन काम किया होगा? चार दिन। तो हमारा आंसर इस क्वेश्चन का विकल्प बी हो जाएगा। ए ने कितने दिनों तक काम किया, तो पाँच दिन टोटल काम चला है, उसमें एक दिन पहले चला गया ए, यानी ए जो है उसका कंट्रीब्यूशन यहाँ पे मात्र चार दिनों का है। ठीक है, चलिए, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आपको यहाँ पे बताया गया है। आइए एक कॉन्सेप्ट और हम लोग सीखते हैं। जैसा कि हमने आपको यहाँ पे बताया था कि किसी भी वर्कर के द्वारा पूरे काम को समाप्त करने में जो लगा समय होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? उसी को हम लोग डे बोलते हैं। लेकिन कई बार क्वेश्चन में क्या होता है कि डायरेक्टली डे नहीं देता है, वहां पे कुछ डाटा देता है जिसकी मदद से आप डे निकाल सकते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए बोला है ए एक बट्टा दो भाग काम पांच दिन में, तो ए का डे पांच दिन हम नहीं लिख सकते हैं। क्यों नहीं लिख सकते हैं? क्योंकि ए पांच दिन में तो एक बट्टा दो मतलब आधा काम किया है, तो ए आधा काम यानी इतना काम किया है पांच दिन में, तो आप सोचिए कि पूरा काम कितने दिनों में कर सकता है। तो इसको बस सोल्व कर लीजिए, एक बराबर पांच दूना दस, यानी पूरा काम कर सकता है दस दिनों में। बस डायरेक्ट इसको आप लिख सकते हैं, आधा काम पांच दिन में, तो जितना काम फिनिश करता है बराबर जितने दिनों में करिए, वहां से जो एक का वैल्यू आएगा वही इस बात को दर्शाएगा कि यह पूरा काम कितने दिनों में। तो कभी क्वेश्चन में डे ना दे तो इस मेथड से आप डे निकाल लीजिएगा।
आगे देखिए, बी उसी काम का तीन बट्टा पाँच भाग नौ दिन में। बी क्या करता है? बी इतना भाग काम, तीन बट्टा पाँच भाग काम इतना फिनिश करता है नौ दिन में, पूरा काम नौ दिन में नहीं करता है, इतना भाग काम। तो फिनिश बराबर इक्वल कर लीजिए, ऊपर से ऊपर तीन तिया नौ, क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, एक बराबर पाँच तिया पंद्रह, तो एक का जो वैल्यू आएगा वही डे को दर्शाएगा, यानी बी पूरे काम को कितने दिनों में कर सकता है, पंद्रह दिनों में, यह बी का डे हो गया। उसी तरीके से सी दो बट्टा तीन भाग काम आठ दिन में, सी दो बट्टा तीन भाग काम इतना भाग काम फिनिश करता है कितने दिनों में, आठ दिनों में। काटिए ऊपर से ऊपर, दो चौके आठ, एक का वैल्यू कितना आया यहाँ से, तीन चौके बारह, यानी कि सी जो है वह आपका पूरा काम कितने दिनों में करेगा, बारह दिनों में करेगा। तो कभी-कभी क्वेश्चन में डायरेक्टली डे आपका नहीं देता है, उस केस में हम लोग डे निकाल लेंगे। आधा काम पाँच दिन में तो पूरा काम एक बट्टा दो बराबर पाँच, यानी एक का वैल्यू दस, पूरा काम दस दिन में, तीन बट्टा पाँच बराबर नौ, तीन तिया नौ, पाँच तिया पंद्रह, मतलब डाटा देख करके आप बता सकते हैं। बस एक चीज़ का ध्यान रहे कि किसी भी वर्कर के द्वारा पूरे काम को समाप्त करने में लगा समय डे कहलाता है, और यहाँ पे हम लोग डे ही लिखते हैं। यहाँ पे हम पाँच क्यों नहीं लिख सकते थे, क्योंकि पाँच दिन में ए पूरा काम समाप्त नहीं करता है। टोटल वर्क निकालिए, दस पंद्रह बारह कैल्शियम कितना हो जाएगा, साठ, ठीक है, दस छक्के साठ, पंद्रह चौके साठ और बारह पंचे साठ। क्वेश्चन क्या है, तीनों मिलकर उस काम को कितने दिनों में समाप्त करेगा, तो काम का कुल मात्रा कहाँ लिखेंगे, ऊपर, और इस काम को किससे लेना है, तीनों से, तो तीनों के एक दिन के काम से भाग, तीनों के एक दिन का काम छः चार दस और पाँच पंद्रह, साठ बट्टा पंद्रह, यानी आंसर क्या हो जाएगा आपका, चार दिन। क्या यहाँ भी दो से भाग करिएगा? सर दो से भाग हम लोग तब करते हैं जब A plus B, B plus C, C plus A होता है। यहाँ पे आपको दो से भाग करने की आवश्यकता नहीं है। तो तीनों मिलकर एक दिन में छः चार दस पाँच पंद्रह यूनिट काम करता है और हमें इन तीनों से साठ यूनिट काम लेना है, तो साठ यूनिट काम में साठ बट्टा पंद्रह यानी कि चार दिनों का समय आपका लग जाएगा। तो यह था आपका टाइम एंड वर्क का बिल्कुल बेसिक और बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट। आज के लिए इतना ही। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इसके अलावा लाइक और शेयर करते रहें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में इसके बाकी बचे कॉन्सेप्ट के साथ। Thank you, जय हिंद।